हेलो गाइज, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज से इस चैनल पर आप लोगों को बिहार शिक्षक भर्ती जो 2023 में है, ठीक, लगभग अस्सी हज़ार पीआरटी की, पीआरटी यानी प्राइमरी टीचर की जो वैकेंसी आई है उसमें सारे स्टेट वाले क्या हो जाएंगे, एलिजिबल हो चुके हैं। तो उसकी जो है Reasoning की प्रैक्टिस क्लास स्टार्ट हो गई है। बिहार वाले तो तैयारी कर ही रहे थे, ठीक, अब जो अदर स्टेट वाले थे वो लोग तैयारी नहीं कर रहे थे, उनके पास समय भी नहीं है। इसकी जो परीक्षा डेट है वो भी आप लोगों को पता ही है, जो है चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस को इसकी डेट है जो अगस्त में जो है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को ज़्यादा संघर्ष करना पड़ेगा मेरे साथ। आज से हम लोग प्रैक्टिस सेट करेंगे, आप लोग थियरी और प्रैक्टिस करते रहिए और यहाँ आकर के आप लोग प्रैक्टिस कर लिया करिए। पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन हम लोग Reasoning के और पच्चीस क्वेश्चन मैथ के प्लस जी के जी एस के हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं हम लोग जो है आज का पहला क्वेश्चन, ठीक। प्रैक्टिस स्टार्ट हो चुकी है, आप लोग जितना हो सके वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक। चलिए पहला क्वेश्चन बताएंगे आप लोग, क्या कह रहा है कि कह रहा है क्वेश्चन नंबर छब्बीस से, ठीक, बाकी मैथ का था जो वन से, ठीक, तो उसको मैं करा दूंगा नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक। उस विकल्प का चयन करें जिसके शब्दों के बीच वैसा ही संबंध है जैसा संबंध की जो हमें दिया है। सरीसृप, सरीसृप मगरमच्छ क्या होता है, एक सरीसृप होता है, ठीक, मगरमच्छ सरीसृप के अंतर्गत। उभयचर कौवा उभयचर के अंतर्गत आता है, बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। मछली, मछलियाँ जल, ठीक, ये भी गलत है, ठीक। स्तनधारी बाघ क्या होता है, स्तनधारी बिल्कुल सत्य है, स्तनधारी क्या होता है, बाघ, ठीक। और ये क्या होते हैं, कंगारू, मोलस्का, ये भी गलत है, ठीक। तो राइट आंसर हमारा क्या जाएगा इसका, सी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक। सी पार्ट पहले का सी पार्ट क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर, फटाफट हम लोग करते हैं क्योंकि समय नहीं है, क्वेश्चन ज़्यादा हम लोग के पास है, ठीक है। एक विशिष्ट कोड को हम लोग क्या लिखते हैं, फिक्सर का कोड हम लोग चौंसठ लिखते हैं और नॉइस का कोड हम लोग छत्तीस, तो इस भाषा में टेल ट्रेल का कोड क्या हो जाएगा, ठीक। तो हम लोग चेक कर लेते हैं, एफ का कितना होता है, छः होता है, ठीक है, एफ का छः होता है, इसका कितना होता है, नाइन होता है, और एक्स का कितना होता है, तेईस होता है, ठीक, तेईस नहीं चौबीस होता है, ठीक है, चौबीस होता है। और टी का कितना होता है बताइए, टी का कितना होता है, टी का कितना होता है, फटाफट बताइए आप लोग, टी का कितना होता है, टी का होता है ट्वेंटी, ठीक, और, और बताइए टी का होता है कितना, ट्वेंटी होता है, ठीक, टी का कितना होता है, ट्वेंटी होता है। एक बार इस तरह चेक करते हैं, अगर इस तरह बन रहा है तो मेरे ख्याल से नहीं बनेगा क्योंकि यहीं पे बहुत ज़्यादा हो जा रहा है। यू का कितना होता है, तो यहाँ पे इक्कीस होता है, तो साठ यही हो गया, तो इस तरह नहीं बनेगा, ठीक है। ये देखिए नंबर कितने हैं, तो फिक्स में नंबर कितने हैं, फिक्सचर में दो चार छः आठ, आठ नंबर है। अगर इस आठ नंबर का हम लोग वर्क कर देंगे तो कितना आ जाएगा, चौंसठ आ जाएगा, ठीक है। देखिए ये मैच कर गया, ठीक है। और देखिए एन ओ नॉइस में कितना है, दो चार छः, तो छः नंबर है, तो छः नंबर का हम लोग क्या करेंगे, वर्ग कर देंगे तो कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा। इसी तरह से इसमें देखिए दो चार पाँच पाँच नंबर हैं तो पाँचों का क्या कर देंगे, वर्ग कर देंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, सी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। ठीक, आराम से ऐसे क्वेश्चनों को आप लोग पढ़िए और आराम से इन सभी को करेंगे, होता चला जाएगा। ठीक है, आराम से मेरे ख्याल से क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे आ जाइए। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। अब वीडियो को आप लोग शेयर करते रहेंगे और चैनल को क्या कर लेंगे, सब्सक्राइब भी कर लेंगे। ठीक है, इसी तरह के ये वाला प्रैक्टिस फिनिश करने के बाद हम लोग नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट लाएंगे, तो आप लोग पहले इस प्रैक्टिस सेट को तो कर लीजिए। चलिए बताइए, चार संख्याएं दी गई हैं जिनमें से तीन किसी न किसी तरह से समान है और एक क्या असंगत है, तो बताइए इसमें से कौन सी असंगत है, उसको हम लोग क्या करना है, निकालना है। ठीक, तो बताइए कैसे निकालेंगे, बताइए कौन सी असंगत है। अब देखिए एक किसी न किसी का क्यूब है, एक मेरे समझ में आ गया तेरह इकतीस किसका क्यूब है, ये हमारा ग्यारह का क्या है, क्यूब है। आप लोग अगर पढ़े होंगे तो आप लोगों को क्या होगा, पता होगा। ठीक है, पता है ना। और सत्रह अट्ठाईस, देखिए सत्रह अट्ठाईस है सी पार्ट, वो हमारा किसका, बारह का क्यूब है। ठीक, किसका है, बारह का क्यूब है। ठीक, क्या है, बारह का क्यूब है। इसी तरह से इक्कीस सत्तानवे है, इसमें इक्कीस सत्तानवे डी पार्ट, वह किसका है, सत्रह का, किसका है, सत्रह का है या तेरह का, तो ये तेरह का क्यूब है। किसका है बताइए, किसका क्यूब है, हाँ तो ये तेरह का क्यूब है। ठीक है, तेरह का क्यूब है, किसका है, तेरह का क्यूब है। बचा कौन सा, ये हमारा किसी का क्यूब नहीं, तो ये हमारा क्या है, अलग है, बिल्कुल अलग है। ठीक, तो ए पार्ट इसका सत्य हो जाएगा। तो क्यूब आप लोगों को पता हो गया, तो क्यूब आपको रटना होगा, क्यूब याद होना चाहिए तभी आप कर पाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। Twenty nine देखिए करा, उस विकल्प का चयन करें जिसे श्रेणी प्रश्न चिन्ह प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। बताइए मतलब लास्ट में कौन सी संख्या आएगी इसको बताना है। ए देखिए किसका वर्ग है, पाँच पच्चीस, फिर सात का, फिर इक्यासी का। ठीक, मैं इधर कर ले रहा हूँ इसको और मैं इसको बताता हूँ। ठीक है, छोटा करके मैं इस साइड कर ले रहा हूँ ताकि आपको सारी चीज़ें यहीं पे समझा सकूँ। ठीक, ये किसका है, पाँच का वर्ग है। ठीक है, ये किसका है, सात का वर्ग है। ठीक, ये फिर किसका है, नौ का है। ठीक, नौ के बाद ये किसका आया, ग्यारह का आया। ठीक, किसका आया, ग्यारह का। ये देखिए क्या हो रहा है, इस सेकंड डबल है तो इसमें क्या हो रहा है, पाँच का दो का गुणा कर दे रहे हैं। ठीक है, फिर इसमें क्या अगले वाले स्टेप में भी दो का गुणा कर दे रहे हैं, बीस दस में दो का, फिर इस वाले में क्या करेंगे, दो का गुणा कर देंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, चालीस आ जाएगा। ठीक है, चालीस आएगा और अगला जो इक्कीस है तो फिर एक उनहत्तर आ जाएगा। ठीक है, ऐसे करेंगे आप लोग सारी चीज़ें, तो लेकिन हमें चालीस है तो हमारा ए पार्ट ही इसका क्या आ जाएगा, बिल्कुल सत्य आ जाएगा। ठीक, क्या आ जाएगा, बिल्कुल सत्य आ जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट, चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा, क्वेश्चन आप बता दीजिए थर्टी। देखिए इसको भी मैं यहीं पे बता दे रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है। चलिए इसी में ठीक क्या हो जाएगा यहाँ पे देखिए, इसका कितना होता है फोर होता है, ठीक, ए कितना होता है फाइव होता है, ठीक, ए कितना होता है सेवन होता है, ए कितना होता है एट होता है, ए कितना होता है टेन, ए कितना होता है इलेवन, ए कितना होता है ये चौदह होता है, ए कितना होता है तेरह, ए कितना होता है सोलह और ए कितना होता है सत्रह, ठीक। ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता ही है। तो डी से किस पे जा रहा है प्लस थ्री हो रहा है, यहाँ से डी से फर्स्ट वाले पे जाएंगे तो प्लस थ्री, देखिए तीन जोड़ेंगे तो सात हो जाएगा, इसमें फिर तीन जोड़ेंगे तो फिर सात हो जाएगा, दस हो जाएगा, फिर इसमें तीन जोड़ेंगे प्लस तीन करेंगे तो चौदह हो जाएगा, फिर इसमें चौदह में पूछ रहा है कौन सा गलत है, ठीक है, कौन सा गलत है, ये ये बातें हमसे पूछ दिया है यहीं पे, ठीक, कौन सा रॉन्ग है। पहले आप तीन जोड़े तो सात हुआ, चार तीन सात, ये पाँच तीन आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह तीन, तो यही हमारा एन के जगह हमें क्या होना चाहिए, यहाँ दस हो रहा है, दस के बाद तेरह, तो यहाँ एम होना चाहिए, क्या होना चाहिए एम होना चाहिए, ठीक, प्लस तीन करने पर एम के बाद ठीक एम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे दिया है तो यही हमारा क्या आ जा रहा है रॉन्ग आ जा रहा है, यही हमारा क्या आ जा रहा है रॉन्ग, यहीं से हमारा तो क्या हो जाएगा एन एम, सी पार्ट हमारा बिल्कुल सत्य होना चाहिए। सी पार्ट क्या होना चाहिए बिल्कुल थर्टी का क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए बताइए, थर्टी का सी पार्ट हमारा बिल्कुल सत्य होना चाहिए, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताएंगे कौन सा थर्टी वन। देखिए थर्टी वन क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए क्या कर रहा है, निम्नलिखित आकृति में क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। देखिए बीच में पाँच है, तो आप लोग इसको कैसे करेंगे बताइए, बताइए भाई फटाफट बताइए आप लोग। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का बता दीजिए, ठीक। अगर हम इन दोनों को, इसको और इसको प्लस कर दें और इससे माइनस कर दें, ठीक, तो दस दस माइनस पाँच बराबर क्या आ जाएगा, ये पाँच आ गया, आ गया ना। इसी तरह से नौ और ये कितना हो जाएगा नौ और दस उन्नीस, और उन्नीस में से माइनस तीन कर देंगे तो कितना आ जाएगा सोलह। इसी तरह से इस, इस वाले में देखिए सात और आठ, सात आठ पंद्रह, एक माइनस कर देंगे, पंद्रह में से एक माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा चौदह, इसके स्थान पे क्या आ जाएगा चौदह, तो बी पार्ट हमारा बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। बी पार्ट क्या हो जाएगा बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक। I hope, मैं आशा करता हूँ सारी चीज़ें आपके समझ में आ गई होंगी, ठीक। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे थर्टी टू। थर्टी टू देखिए क्या क्या करा, पैटर्न फॉलो करना है, इसमें भी ध्यानपूर्वक उस संख्या का चयन कीजिए जिसमें प्रश्नवाचक चिन्ह, प्रश्नवाचक चिन्ह के जगह पे हम लोग को क्या, क्या करना है बताना है, ठीक, क्या करना है बताना है, ठीक है। चलिए बताइए, बताइए भाई फटाफट बताइए, बताइए कैसे करेंगे आप लोग इसको, बताइए भैया थर्टी टू का कौन सा राइट आंसर होगा।
ये सात पाँच बारह, ये कितना होता है, सात प्लस पाँच कितना हो जाएगा, बारह। बारह को जब चार से भाग देंगे तो चार तीन बारह, तीन आ गया, ठीक, कितना आ गया, तीन आ गया, ठीक। इसी तरह से ये कितना हो जाएगा, इसको छः या तीन नौ, नौ को जब तीन से भाग देंगे तीन तरीका नौ, तीन आ गया। तो फिर इस संख्या के स्थान पे भी कौन सी संख्या जिसको अट्ठारह से भाग देने पर कितना आ जाएगा, अट्ठारह का अट्ठारह छत्तीस, अट्ठारह तीन चौवन आना चाहिए, ठीक है, चौवन। तो इस जगह पे क्या होना चाहिए बताइए, क्या ऐ कौन सी ऐसी संख्या ली जाए कि चौवन हो जाए जो है, बताइए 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 कौन सी संख्या होगी, सत्ताईस। तो यहाँ सत्ताईस और कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चौवन, चौवन भाग अट्ठारह अट्ठारह छत्तीस, अठारह तीन चौवन, तो हमारा क्या आ जाएगा यहाँ पे सत्ताईस आ जाएगा। राइट आंसर हमारा बी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है, बी पार्ट क्या हो जाएगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा। ये सब ऐसे क्वेश्चनों को आप लोग आसानी से और आराम से कर सकते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट बताइए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह बताइए, तैंतीस बता दीजिए। अब मैं इसको इधर कर रहा हूँ, ठीक है, इसको आप बताएंगे, ठीक। ऑप्शन छोड़िए, पहले क्वेश्चन बताइए। एक छात्र अपने कक्षा अध्यापक को तलाश करते हुए कितना गया, एक सौ, मान लीजिए पॉइंट है, ठीक, यहाँ से निकलता है, ठीक, एक सौ दस मीटर जो है, एक सौ दस मीटर क्या करता है, पूर्व में गया, ठीक, एक सौ दस मीटर पूर्व में गया। वह फिर क्या करता है, दाएं मुड़ता है, दाएं मुड़ता है मतलब दक्षिण दिशा मुड़ेगा, दाएं मुड़ेगा, ठीक है, और चालीस मीटर चलता है, ठीक है, चालीस मीटर चला, ठीक, चालीस मीटर चला। उसके बाद वो क्या करता है, फिर क्या करता है, दाएं मुड़ता है और पचास मीटर चलता है। दाएं मुड़ेगा तो किधर जाएगा बताइए, तो इस साइड जाएगा ना, तो कितना जाता है, पचास मीटर, कितना, पचास मीटर गया, ठीक, पचास मीटर गया, ठीक, पचास मीटर गया। पचास मीटर चलने के बाद अपनी कक्षा अध्यापक के कर्मचारी कक्ष स्टाफ रूम में पहुंच जाता, मतलब यहाँ पे क्या करता, स्टाफ रूम में पहुंच जाता है, स्टाफ रूम में, स्टाफ रूम में, ये स्टाफ रूम है, ठीक है, ये स्टाफ रूम है, याद रखिएगा, ठीक है, पहुंचता है, लेकिन वहाँ कक्षा अध्यापक नहीं मिलते हैं, इसलिए वह वहाँ से अपने उत्तर दिशा में एक सौ बीस मीटर जाता है, एक सौ बीस मीटर, ठीक है, एक सौ बीस मीटर। तो ये कितना हुआ, चालीस तो ये जाएगा ही, चालीस तो यहाँ से जाएगा ही, ये तो चालीस जाएगा ही, और इधर साठ और चला जाएगा, साठ ऊपर चला जाएगा, ठीक है, साठ कैसे, अस्सी है, अस्सी जाएगा, ठीक है, अस्सी, अस्सी, ठीक, उत्तर दिशा में जाता है, ठीक, कितना, उत्तर दिशा में जाता है, ठीक, और अपने कक्षा अध्यापक से मिलता है, शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर अपने कक्षा अध्यापक से क्या करता है, से मिला, इस बात को पूछ रहा है। ये अस्सी हो गया, अब ये कितना, चालीस इसे निकाल देंगे, ये कितना हो जाएगा, ये सत्तर बचेगा, ये दूरी कितनी बचेगी, सत्तर, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी बचेगी, पचास है ना, सॉरी पचास, सत्तर नहीं बचेगी, ठीक, एक मिनट मैं इसको कैंसिल करता हूँ। तो ये यहाँ से यहाँ तक अस्सी हो गई, ये चालीस हो गई, ठीक है, ये पचास है, पचास इधर पचास निकाल देंगे कितना बचेगा, साठ बचेगा, ठीक। तो ये वाली दूरी पूछ रहा है यहाँ से यहाँ तक की, देखिए ये कितना हो गया, तो ये क्या हो जाएगी, चार और तीन, ये कितना हो जाएगी, पचास आ जाएगी, कितनी आ जाएगी, पचास, क्या आ जाएगी, पचास आएगी, कुछ और आएगी बताइए, फटाफट बताइए आप लोग क्या आएगी, ये दूरी क्या आएगी जल्दी बताइए आप लोग। साठ और अस्सी तो क्या आ जाएगी, सौ आ जाएगी, नहीं पचास नहीं सौ आएगी, सॉरी एक मिनट मैं खुद कंफ्यूज हो गया। आप इसका वर्क कर लीजिए ना, अस्सी का वर्क कर लीजिए प्लस साठ का वर्क कर लीजिए, ये सभी किसके आ जाएंगे, सौ के वर्ग के बराबर आते हैं। तो ये दूरी क्या आ जाएगी, सौ आ जाएगी, ठीक है, सौ। तो राइट आंसर इसका क्या आ जाएगा, बी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। आराम से ऐसे क्वेश्चनों को आप लोग कर सकते हैं, ठीक है, आसानी के साथ। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस बताइए। एक परिवार में क्या है, छः लोग रहते हैं। एक परिवार में क्या है, छः लोग रहते हैं, A B C D E F, ठीक। सी सी बी का पिता है, सी क्या है, सी जो है वो बी का क्या है, पिता है। सी जो है वो क्या है, बी का पिता है, तो प्लस कर दीजिए, ठीक है, सी बी का पिता हो गया। ए एफ की माँ है, हमें कोई वहाँ से डिटेल पता नहीं। डी वी का बेटा है, डी जो है, ए जो डी है, ए डी, ए बी का क्या है, बेटा है, डी क्या है, बी का बेटा है, ठीक, बिल्कुल सही है। ई बी की पत्नी है, ई जो है वो, ई जो है, ई जो है क्या है, ई बी की क्या है, पत्नी है, ई क्या है, पत्नी है, तो ये क्या होगा, पुरुष हो गया, ठीक, यानी कि सी का क्या है, सी, सी का बेटा कौन है, बी है, ठीक, यहाँ तक हो गया। ई बी की पत्नी की सास है, ई बी की पत्नी, एक मिनट थोड़ी सी यही है, पूरा क्वेश्चन ना पढ़ो तो। ई जो है, ई बी की, ई बी की पत्नी, ई जो है बी की पत्नी की क्या है, ई जो है बी की पत्नी, मतलब ए प्लस हो जाएगा, इसकी सास है, इसकी कोई पत्नी होगी, ठीक है, इसकी कोई पत्नी होगी, इसकी क्या है, सास है ई, ठीक, तो मतलब इसके क्या हो जाएंगे, पति इसके सी हो जाएंगे, ठीक है, क्या हो जाएंगे, सी हो जाएंगे, ठीक, इसके क्या हो जाएंगे, पति ई के, ठीक। एफ डी की बहन है, एफ जो है वो डी की बहन है, एफ जो है वो डी की बहन है, ठीक, एफ डी की बहन। सी और क्या कह रहा है, ए एफ की माँ है, ए जो है, ए जो है ए एफ की माँ है, तो मतलब ए क्या हो जाएगी, ए ए बी की पत्नी हो जाएगी। तो कह रहा है सी ई से किस प्रकार संबंधित है। अब बताइए सी जो है वह ई से, सी ई से किस प्रकार संबंधित, सी जो है वो ई से, सी ई से किस प्रकार संबंधित है, बताइए। सी जो है ई से, उसका क्या लगेगा, पति लगेगा, पत्नी लगेगा, क्या लगेगा, सी ई से, सी जो है वो ई से किस प्रकार संबंधित, उसका क्या लगेगा बताइए, पति, क्या लगेगा, पति। आप लोग देख लीजिए ये पति पत्नी का रिलेशन है, तो राइट आंसर क्या जाएगा, सी पार्ट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताएंगे कौन सा, बताइए, पैंतीस। ये सब क्वेश्चन बहुत अच्छे लेवल के हैं और अच्छे क्वेश्चन भी हैं, ठीक है, इन सभी क्वेश्चनों को पढ़ा करिए और लगाया करिए, ठीक है। ए प्लस बी का अर्थ है बी ए का भाई है, बी जो है ए बी ए का क्या है, भाई है, और ए माइनस बी का अर्थ है ए बी की माँ है, ए गुणे बी का ए बी की, ए बी का पिता है, और इसका मतलब होता है ए भाग बी का अर्थ होता है ए बी का बेटा है। तो रिलेशन आपको बनाते जाना है। तो बताइए पी प्लस आर क्या है, P plus R, P plus R का मतलब है आर, आर क्या है, आर पी का भाई है, आर जो है, आर, आर जो है वो पी का आर पी का भाई है, ठीक, आर जो है वो पी का भाई है, आर इंटू ए का, आर इंटू ए का, तो आर कहाँ गया, R into A, R R T का क्या है, आर टी का पिता है, आर जो क्या है वो टी का पिता है, ठीक, आर क्या है, टी का पिता है, टी माइनस क्यू का मतलब टी क्यू की माँ है, टी जो है टी क्यू की माँ है, टी क्यू की माँ है, टी क्यू की माँ है, टी जो है वो क्यू की माँ है, टी जो है वो क्यू की माँ है, टी जो है वो क्यू की माँ है, क्यू क्यू एस का बेटा है, क्यू जो है वो एस का बेटा है, क्यू जो है क्या है, एस का बेटा है, मतलब क्यू एस का क्या है, बेटा है, ठीक, एस का बेटा है, मतलब टी का क्या होगा, पति हो जाएगा, एस का बेटा, S U S U S S यानी कि यू एस का भाई है, यू जो है वो एस का भाई है, यू जो है वो एस का भाई है, यू यू एस का क्या है, भाई है, ठीक। अब बताना है यू जो है एस का क्या है, भाई है, यू एस का भाई है। तो पूछा एस आर से किस प्रकार संबंधित है, एस जो है वो आर से किस प्रकार संबंधित है, एस आर से किस प्रकार, तो आर क्या लगेगा, एस का, आर जो है एस का क्या लगेगा, दामाद ही तो लगेगा, क्या लगेगा, दामाद, ठीक है, आर एस का क्या लगेगा, दामाद। तो ए पार्ट क्या हो जाएगा, बिल्कुल इसको देखिए एस आर से रिलेशन पूछ रहा है, एस आर का क्या लगेगा, दामाद लगेगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, दामाद लगेगा, ठीक है। ए पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। बनाना सीखिए सारी कंडीशन को कैसे कैसे करते हैं, बनाना आ जाएगा तो सारी चीज़ें बनती चली जाएंगी, ठीक है। वेन आरेख में विकल्प क्या होगा बताइए, ये दिया गया है, निरूपण क्या करता है, ठीक, ये वेन आरेख किसका है, इसमें बनाना है हमको, मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ, ठीक है, यही था वेन आरेख। चलिए बताइए इसमें कौन सा, लेखाकार, साहित्यकार, मनुष्य, तो यहाँ क्या हो जाएगा, माँ, यहाँ क्या हो जाएगा, माँ, यहाँ क्या हो जाएगा, बहन, बहन, यहाँ क्या हो जाएगा, बेटियाँ, ठीक। ये देखिए रिलेशन सबसे सटीक है, माँ बहन बेटियाँ। देखिए कुछ माँ क्या हो सकती हैं, बहन भी हो सकती हैं, बेटियाँ भी हो सकती हैं, और कुछ बहन माँ भी हो सकती हैं, बेटियाँ भी, और कुछ बेटियाँ माँ बहन सब हो सकती हैं, सब एक दूसरे से क्या रिलेट है। तो बी पार्ट इसका सत्य हो जाएगा, इसमें बहुत ज़्यादा सोचने वाली बात ही नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन अगला है, क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर दीजिए। बहुत बेहतरीन और बहुत ही अच्छे लेवल के हैं, ठीक है। ये बीपीएससी में क्वेश्चन जो पूछता है बीपीएससी उसी के थ्रू क्वेश्चन है, ठीक है। यूपी वाले तो विशेषकर आप लोग लग जाइए और हर एक स्टेट वाले लग जाइए, ठीक है, समय नहीं आप लोग। चलिए यहाँ मैं लिख दूंगा, ठीक है, क्या क्या कौन कौन इसमें क्या पूछा है उसको भी, ठीक, क्या पूछा है, थोड़ा सा मैं छोटा कर दूँ, विजुअल तो है ही आप लोगों को। चलिए बताइए, अब पूरा विजुअल है, ठीक। चलिए बता दिए, निम्नलिखित आकृतियों में वर्ग गणितज्ञ को, वर्ग ये हमारा वर्ग जो है, ये जो वर्ग है ये क्या गणितज्ञ है, ये वर्ग किसको दर्शा रहा है, गणितज्ञों को, ठीक है, गणितज्ञ हैं, इसमें क्या है, सभी गणितज्ञ हैं, ठीक। और क्या पूछ रहा है, गणितज्ञ हो गया। फिर कह रहा है त्रिकोण संख्याविद को, ये त्रिकोण जो है वो संख्याविद है, यहाँ पे लिख लिया करिए, चीज़ें समझ में आ जाएगी। सांख्यिकी, सांख्यिकी, सांख्यिकी विद को, ठीक, सांख्यिकी विद को, ठीक, याद रखिएगा। और क्या कह रहा है, वृत्त वास्तुकार को, जो वृत्त है वो किसको कर रहा है, वास्तुकारों को। वृत्त क्या कर रहा है, वास्तुकार को, वास्तुकार को, ठीक है, वास्तुकार को। और क्या, वास्तुकार, वृत्त वास्तुकार या आर्किटेक्ट को दर्शाता। आयत रोग निदान को यानी पैथोलॉजिस्ट को, ये क्या है, पैथोलॉजिस्ट को, ये क्या, पैथोलॉजिस्ट को, ठीक है, रोग निदान को, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ रोग निदान को। चलिए अब क्या क्वेश्चन पूछा है, अंकों का कौन सा समुच्चय सेट उन वास्तुकारों यानी कि आर्किटेक्ट, आर्किटेक्ट आप कहाँ पे हैं बताइए, आर्किटेक्ट, तो आर्किटेक्ट हमारे जो सर्किल है, ठीक है, आर्किटेक्ट का अंकों का समुच्चय जो वास्तुकार आर्किटेक्ट को दर्शाता है, जो संख्याविद नहीं है। संख्याविद का मतलब कौन, संख्याविद है, तो इनको निकाल ही दीजिए, ठीक है, इनको पूरा निकाल दीजिए। सिर्फ हमसे पूछा वास्तुकार आर्किटेक्ट कौन होंगे, तो आर्किटेक्ट आपके जो होंगे कितने, सर्किल था ना, तीन होंगे, ठीक है, सिर्फ ओनली आर्किटेक्ट की बात किया है, तो आर्किटेक्ट हमारे कितने हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे, ठीक है। अब देखते हैं ऑप्शन में क्या क्या दिया है, तो आर्किटेक्ट के लिए आपका वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है और थ्री भी हो सकता है, ठीक, क्योंकि सर्किल में यही है, ठीक। तो आप देखिए आपके ऑप्शन में क्या दिया है, ऑप्शन में देखिए क्या दिया है, ऑप्शन के हिसाब से देखते हैं। ऑप्शन में देखिए क्या दिया, वन टू थ्री, हाँ बिल्कुल दिया, ऑप्शन दिया वन टू थ्री, तो हमारा डी पार्ट क्या हो जाएगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा। चलिए थर्टी एट, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट बताइए क्या कह रहा है कि सभी मुर्गियाँ, सभी मुर्गियाँ, तो सभी मुर्गियाँ क्या हैं, सभी मुर्गियाँ, सभी मुर्गियाँ क्या हैं, अंडे हैं, क्या हैं, अंडे हैं, ठीक है, अंडे हैं, ठीक। और क्या रहा है, सभी पक्षी, और सभी पक्षी भी क्या हैं, सभी पक्षी, मान लीजिए ये पक्षी हो गए, वो भी क्या है, ये पक्षी हैं, ठीक है, वो भी क्या है, अंडे हैं, सभी पक्षी भी अंडे हैं। और सभी अंडे, सभी अंडे क्या हैं, शेर हैं, सभी अंडे क्या हैं, सभी अंडे क्या हैं, सभी अंडे, तो ये ऐसे हो सकता है, ठीक है, सभी अंडे क्या हैं, या तो पूरा बना लीजिए, सभी अंडे क्या हैं, शेर हैं, तो शेर क्या आ जाएगा, बाहर बन, बन सकता है, अंदर भी बन सकता है, ठीक है। एक मिनट मैं इसको फिर से बनाता हूँ, आप लोग समझ में नहीं आएगा, फिर से बना देता हूँ।
चलिए मैं लेता हूँ फिगर, ठीक। तो सबसे पहले क्या करा, सभी अंडे, मैं नीचे से बनाता हूँ, सभी अंडे क्या हैं, शेर हैं, ठीक, और दो सर्किल हैं, ठीक है। इसमें क्या है, कुछ मुर्गियां हैं, इसमें क्या है, एक मुर्गी है, ठीक, ये क्या मुर्गी है, और क्या है, ये पक्षी है, ठीक। तो इसमें क्या कहा, सभी, फिर ये क्या है, सभी मुर्गियां अंडे हैं, सभी मुर्गियां क्या हैं, अंडे हैं, ठीक। तो मैं एक बड़ा सा सर्किल ले लेता हूँ, ठीक, आ गए दोनों, ठीक, तो ये हो गया। फिर एक और सर्किल हमको जिसमें क्या शेर हैं, रुकिए मैं इस चीज़ को बनाने के चक्कर में बहुत सारी त्रुटियां हो जा रही हैं, ठीक। ये हमारा ये वाला सर्किल हो गया, ठीक है। चलिए अब मैं बना दे रहा हूँ। तो ये हो गया, ये हमारा क्या हो गया, अंडे हो गए, और बाहर वाला क्या हो गया, शेर हो गया, ठीक। अब आपको निष्कर्ष देना, अब इसी के आधार पर सभी मुर्गियां शेर हैं, तो सभी मुर्गियां क्या हैं, सभी मुर्गियां शेर हैं, बिल्कुल है, बिल्कुल है। फर्स्ट कथन निष्कर्ष पहला सही। कुछ शेर अंडे हैं, कुछ शेर, कुछ शेर अंदर जा रहा है ना, अंदर जब बाहर का अंदर जाता तो कुछ वाला हमारा क्या होता है, राइट हो जाता है। तो सेकंड भी हमारा क्या है, बिल्कुल सत्य है, सेकंड वाला भी हमारा सत्य है। तो अनुसरण कौन कौन करता है, देखिए, और सभी पक्षी शेर हैं, और सभी पक्षी शेर तो थे ही, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड अर्थात सभी अनुसरण हमारे क्या करते हैं, बिल्कुल करता है। ए पार्ट हमारा बिल्कुल सत्य हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाइए, क्वेश्चन नंबर क्या करा, उनतालीस। राधिका को किसी परीक्षा में शीर्ष से सोलहवां स्थान, ऊपर से क्या है, सोलहवां स्थान, टॉप से सोलहवां स्थान प्राप्त हुआ, ठीक है, और नीचे से तेरहवां, बॉटम से क्या हो गया, तेरह, तेरहवां, ठीक। तो टोटल, टोटल क्या हो जाएगा, top plus bottom minus one होता है, फार्मूला होता है। पुट कर दीजिए टोटल निकालने के लिए, तो सोलह प्लस तेरह और माइनस वन, ये कितना हो जाएगा, उन-, उनतीस हो जाएगा, उनतीस माइनस वन यानी कि अट्ठाईस हमारा क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। देखिए डी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, उनतालीस का डी पार्ट क्या हो जाएगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन आप बताएंगे, क्वेश्चन नंबर कैलेंडर से है चालीसवां, क्वेश्चन नंबर चालीस बता दीजिए। यदि 12 मई 2011 को गुरुवार था तो 10 मई 2004 को क्या होगा, 10 मई 2004 को क्या होगा, इस बात को पूछा है, ठीक। तो 12 मई 2011 को, ठीक, 12 मई 2011 को गुरुवार था, ठीक है, गुरुवार था। तो सबसे पहले आप क्या कर लीजिए, 10 मई को कर लीजिए, ठीक है, 10 मई को यानी कि गुरुवार, तो 10 मई को क्या रहा होगा, 10 मई 2011 को क्या रहा होगा बताइए, 10 मई 2011 को दस मई दो हज़ार, तो ग्यारह मई को क्या रहा होगा, बुधवार, तो क्या रहा होगा, मंगलवार रहा होगा, ठीक है, मंगलवार। अब जब एक पीछे जाएंगे तो क्या आ जाएगा, दो हज़ार दस, दो हज़ार दस, दो हज़ार दस में एक, एक और डे आएगा, दो हज़ार नौ में, दो हज़ार नौ में भी एक और डे आएगा, फिर दो हज़ार, दो हज़ार आठ में क्या आ जाएगा, दो और डे आएगा, ठीक है, और दो हज़ार सात में कितना और डे आएगा, एक आएगा, दो हज़ार तीन में कितना और डे आएगा, दो हज़ार तीन में, दो हज़ार छः में ना एक आएगा, दो हज़ार पाँच में भी, दो हज़ार पाँच में भी एक आएगा, और दो हज़ार चार, दो हज़ार चार फर मई की बात कर रहा है, दस मई दो हज़ार चार इसमें दो आ जाएगा, ठीक। अब इन सभी को जोड़ दीजिए, देखिए कितना आता है, तो दो तीन, तीन दो पाँच, पाँच दो सात और सात दो नौ, नौ को जब, नौ को जब सात से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, तो दो शेष आ जाएगा। कितना, दो शेष दिन आएगा, तो दो शेष दिन पीछे चला जाएगा। दो शेष दिन मंगलवार है तो मंगलवार के बाद आ जाएगा सोमवार, सोमवार के बाद आ जाएगा रविवार, तो आंसर क्या आ जाएगा इसका, रविवार आ जाएगा, ठीक, क्या आ जाएगा, रविवार। बी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है, बी पार्ट क्या हो जाएगा इसका, बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। चालीस का क्या आ जाएगा बताइए, चालीस का क्या आ जाएगा, चालीस का सोमवार आ रहा है, कहीं कोई त्रुटि हुई है क्या हमसे, देखिए आप लोग क्वेश्चन में देखिए, कहीं ना कहीं कोई ना कोई त्रुटि हुई है जो है, ठीक। दो चार दो हज़ार दस, दो हज़ार सात, दो हज़ार छः, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार चार, ठीक। तो इसमें तो आना चाहिए मेरे ख्याल से रविवार ही आएगा, ठीक है। आप लोग एक बार करके इसको देखिए कितना आएगा, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, ठीक। तो इसमें सोमवार दे रहा है, ठीक है। आप लोग एक बार ट्राई करिएगा इसको जो है, एक बार आप लोग इसको ट्राई करिएगा इस क्वेश्चन को, ठीक। एक बार मैं फिर से कोशिश कर रहा हूँ, ठीक। चलिए बताइए, बारह मई को, बारह मई दो हज़ार ग्यारह की बात कर रहा है, ठीक है। तो इससे जब पीछे जाएंगे दो हज़ार दस में, दो हज़ार दस में बारह मई को ही कौन सा दिन पड़ेगा, तो एक आठ डे, फिर दो हज़ार, दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार नौ में एक और डे, दो हज़ार दस में, दो हज़ार आठ में फिर जो है दो आठ डे, फिर दो हज़ार सात में एक और डे, फिर दो हज़ार छः में एक और डे, दो हज़ार पाँच में एक और डे, फिर दो हज़ार चार में दो और डे, ठीक है। दो दो ये हो गया, ये कितना हो गया सात, सात एक ठो ये दो चार छः दो आठ एक नौ, नौ हो जा रहा है। सात से इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, दो आ जाएगा तो आपका दो आ जाएगा, तो दो पीछे जाएंगे जो है, ठीक। तो आपका ग्यारह मई को क्या आ जाएगा, ग्यारह, बारह मई को आपका आएगा कौन सा दिन, बारह मई को आपका आ जाएगा कौन सा दिन, बारह मई को गुरुवार से दो पीछे जाएंगे तो कितना आ जाएगा, गुरुवार, एक आ जाएगा बुधवार, एक क्या आ जाएगा मंगलवार आ जाएगा, ठीक है, मंगलवार आ जाएगा, ठीक। और दो और पीछे जाएंगे तो क्या आ जाएगा, फिर आपको दो दिन और बैक जाना है तो क्या आ जाएगा आपका, तो, तो मेरे ख्याल से रविवार ही आएगा भाई, जो है मैंने तो लगा चुका है, रविवार ही आ रहा है, ठीक है। ऑप्शन में थोड़ी सी मिस्टेक है, आप लोग बताइएगा, ठीक। तो आज के लिए हम यहीं पे क्लास को क्या करते हैं, एंड करते हैं। आप लोग जरूर बताइएगा कि आपको क्लास कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा। अगर इस तरह का आपका प्रैक्टिस सेट चाहिए तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।